नमस्कार स्वागत है आप सभी का समभाद ट्यूए मैं हूँ आपके साथ सूरज की बारी इस वक्त मैं मवजूद हूँ पंच दस नाम आओहान अखाडे में और आओहान अखाडे मुझे मिल गए ऐसे नागासादू जो अभी अभी नागासादू बने हुए हैं जो आओहान आओह तरह सकते हैं जैसे तरह सिंधान नागा स्था बने जाते हैं अज्यकर आगासादू बहुते हैं में इस नागा बनते हैं लोगन यह आज रहेरी इसी नागा है यहां से नागासादू ने नाम क्या है मैरा घेश भगवान दिया हुआ और गुरू महाराज को चोटा तो अभी आप किन्ने दिन हुआ नागा साथु वने हुए आप अभी दो तारिक को बने दो तारिक को आप लोका संसिकार हुए क्या कारण था अरे हमको शॉक थी जिएु जिसकी भकतिकरने के लिए अच्छा बबा का आस्रम होसे कहाँ इसका ध्याब रहते हैं चाश्रम मेरे मैं एक हर्याना में है अभी क्या उन्मार होगी दाप की चालिस पेह तार इसाथ आप बारा साल पहले साथू उसके पहले आप क्या कररें देज़ आप इस गिरिभु थेटाइस काम करते आप में करता सब काम कर लेते थे अचानक साधू बनना चाहे क्या कारण थे कोई नो कोई वजा हो गया भक्ती पिर लेंट चला गया तो आपका परिवार आ गया था परिवार होता जैसा की साधी होती है बच्चे होते हैं होते हैं हमने साधी किया ही नहीं साधी नहीं किया थे आप अगर आप बुरा ना माने तो कहां के रहने वाले थे आप हम प्याग राज के हैं रहने वाले सीतला धाम हैं कंथ गामर्फशी पे वहां के रहने वाले करना मेरा पुष्पेंद्र नाम था पारे फेर्णि कौमार स्थ्खेंद को पुराणों नहीं चाहँ बहुत बढ़ा सभसे बड़ी पूजा माता पिता कबेंगी करने चाहिए सब पूढ़े लोग माता पित हमें आप सब को छोड़कर नागा साधु बने हुए अज भी माता पीता को मानता हूँ माता भी मेरी जो है गुरूज के गृष्टी भग्त है वो भी कभी कभी आती है वो भी ये 15 तारिक आई थी यहाँ पे तो माता जी आप अपयो anti- पहचान जाती है क्यों नहीं पहचानिगी माता तो आती सकती होती है तो माता जी ने अग्या दिया था कि बन जाओ माता जी ने अग्या दिया था तो माता से बात करते होंगे हां करते हैं फोन से बात करते हैं और मिलना कब कब होता है माता जी से मिलना तो कभी कताब कभी कभी हां यह पता है माता जी को कि आम नागा साधू बन गे ही सखाड़े म है हां साल भर में हमारे गुरुजी का स्रम कंथुआ गाउं में है वहां पर गुरुजी मलमास महीने में हर साल जो है वहां जाते हैं तो मैं भी उनके पास पहुंचता हूं तो महीं माता जी आ जाती है मिल लेते हैं अच्छा बाबन क्रोध होता है लोब होता है माया होती है का कुछ नहीं है कि अब कि इतने घंटे साधरा में रहते हैं हमारा कोई समय नहीं है अब है बहुत चीज़ें भी गुरु जी के द्वारा सिखाई जाने बाकि होंगी आपको कुछ नहीं बाकि क्योंकि मैं अठारा पुरान का गयाता भी और चारों वेद क forcément मतलब है मैं सब को अपना ध्यान में लखा हूँ बाबा आप बोले अठा पुरानों के बारे में आप जानते हैं वेदों के बारे में जानते हैं तो अगर कुछ बता पाएं आप क्या पोछना चाहेते हों कुछ जो चपसे अच्छा को पुराण से अच्छी बाते घूँग рук zda tu पूरान में कौन सी अच्छी बाते है जो आपको अच्छी लगती है और संसारिक चीजों से जूड़ी हुई है मेरे कुछ सभी अच्छी लगती है सभी घगवान का नाम अश्य है कुछ बतापाएंगे बाबा आप च्यावताएगा पूरान में जो चीजे अच्छी जो बता दिया चलिए चलिए तो बाबा जी कुछ जो मंत्र हो जो आप अभी जाब करते थे अभी मैं आया आप जाब कर रहे थे मन में कौन से मंत्र का जाब कर रहे थे अरे कौन से मंत्र का जाब हो ओम नमस्चिवाय किया जाता है माता जी के आग्या से ये नागा सादू बने हुए और फोन में बातें भी हो जाती है माता जी से इसी तक कुम से आपको और कुछ विसेश चीजे दिखाएंगे तो तक मैंने समवाट टीवी के साथ बीडियो जान इस लभी के साथ सूरस समवाट टीव